गाइस अब इस वीडियो में आपको बता दूं उसमें क्या बताया गया है। दर्ज ज़ैल को हिंदी में लिखिए। अब कहने का मतलब यह है कि रोज़मर्रा की गुफ्तगू के जुमले, यानी कि उसका अगर हम ट्रांसलेशन करें हिंदी में कि यानी कि प्रतिदिन में जो वार्तालाप की जाती है वो वाक्य, जुमले बोलते हैं उर्दू में, वाक्य बोलते हैं हिंदी में। रोज़मर्रा पर्शियन वर्ड है और रोज़मर्रा का मतलब है प्रतिदिन। गुफ्तगू को बोलते हैं हिंदी में हम वार्तालाप, ठीक है। तो इन्हीं सब डायलॉग बाजी में ये लिखा गया है इसकी शक्ल में, यानी श्याम बोलता है उसके बाद राम बोलता है, इस तरीके से। तो हम पहले पढ़ते हैं श्याम का कि श्याम ने क्या बोला। ये कॉलन है, श्याम, अरे राम तुम कहाँ से आ रहे हो? राम, मैं बाजार से आ रहा हूँ, कुछ सामान फरोख्त करना था। फरोख्त बोलते हैं बेचना, बेचने को फरोख्त बोलना है, ठीक है। श्याम, तुम्हें ऐसा क्या सामान फरोख्त करना था जो कमला नगर मार्केट में नहीं मिलता? ठीक है गाइस। तो राम बोलते हैं, इस बात का जवाब देते हैं, दरअसल मुझे रंगो रोगन, रंगो रोगन बोलते हैं एक तरह से कलर वगैरह कराते हैं ना, पुताई वुताई रंगाई घर का, ठीक है, वही चीज। रंगो रोगन का सामान खरीदना था, तुम तो जानते ही हो, इसके लिए बेलनगंज जाना पड़ता है। अभी बेलनगंज कहाँ है, ठीक है, जो भी ये जहाँ भी होगा, अब ये जहाँ के लोग होंगे वहाँ समझ सकते हैं, ठीक है, हमें तो पढ़ने से मतलब है। अब देखिए श्याम क्या बोलते हैं अगला, क्या तुमने अपना होमवर्क कर लिया है? राम बोलते हैं, हाँ, मैंने अपना सारा होमवर्क खत्म कर लिया है और तारीख, हिसाब और अंग्रेजी की कॉपी भी बना ली है। तो गाइस तारीख बोलते हैं हिस्ट्री को, उर्दू में तारीख या फारसी में तारीख मतलब हिस्ट्री, और तारीख जो है अरबिक वर्ड है, ठीक है। एक तारीख कौन सा वाला, दिनांक वाला, जिसे हम डेट बोलते हैं। वैसे तारीख का एक दूसरा मीनिंग क्या है, हिस्ट्री, ठीक है। हिसाब बोलते हैं, हिसाब अरबिक वर्ड है, ठीक है। हिसाब, हिसाब का मतलब होता है मतलब एक तरह से गणित जिसे बोलते हैं हिंदी में, या मैथमेटिक्स, है ना, जोड़ घटाव करना या सब चीजें इसमें, तकसीम, है ना, गुना भाग सब होता है इसमें, उसे हिसाब बोलते हैं। और बाकी तो आप जानते हैं। श्याम का पढ़ते हैं इसमें, देखिए, मैंने तो अभी तक कुछ भी नहीं किया है, कल जरूर मास्टर जी की मार खानी पड़ेगी। तो राम साहब गाइस कहते हैं कि तुम सारे दिन पतंग तुम सारे दिन जब पतंग उड़ाओगे तो मार तो खानी ही पड़ेगी। ठीक है, श्याम साहब कहते हैं इसके जवाब में, नहीं, मैं रात भर जाग कर काम पूरा करूंगा। तो गाइस ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और अगर पसंद आई तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और उन तक पहुंचाएं हमारी सारी वीडियोस जिनको उर्दू सीखनी है, लिखना सीखनी है, पढ़ना सीखनी है, बोलना सीखनी है। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं आपसे। Bye bye, take care.